नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है पेरिस ओलंपिक्स की खबर में। इस बार भारतीय खिलाड़ियों को काफ़ी मदद मिलने वाली है पेरिस ओलंपिक्स ट्रैक इवेंट्स में। Mondo Track का यूज़ किया गया है और Mondo Track काफ़ी फास्ट और जिनमें काफ़ी अच्छा बाउंस भी देखने को मिलता है, जिससे हमारे खिलाड़ियों को मदद मिलेगी। चलिए जानते हैं सबसे पहले यहाँ पर अविनाश साबले जी अपने 3000 मीटर स्टेपल चेज में भी इनको काफ़ी मदद मिलने वाली है। काफ़ी अच्छा एक्सपीरियंस है हमारे अविनाश साबले जी को Mondo Track का, तो नया पर्सनल रिकॉर्ड बनाते हुए दिखाई दे सकते हैं। नेक्स्ट खिलाड़ी हैं ज्योति याराजी। 100 मीटर हडल रेस में काफ़ी इन्होंने नाम कमाया है और उम्मीद है Mondo Track से इनको मदद मिलेगी और जिसमें ये अपना नया रिकॉर्ड भी बना सकती हैं। मेडल के चांसेस कम हैं, लेकिन फिर भी नया रिकॉर्ड बनता हुआ दिखेगा। नेक्स्ट खिलाड़ी हैं यहाँ पर जसविन एल्ड्रिन, जो कि लॉन्ग जंपर हैं और इस समय इन्होंने 8.42 समथिंग का जो जंप बनाया था वो भी Mondo Track पर ही बनाया था, तो उम्मीद की जा रही है इस समय कि इस बार ये भी अच्छा रिकॉर्ड बनाते हुए दिखाई देंगे। नेक्स्ट खिलाड़ी को मदद मिलेगी वो है हमारी Annu Rani, javelin thrower, Asian Games medalist. उम्मीद की जा रही है यहाँ पर भी लगभग 60 प्लस थ्रो करती हुई दिखा दे, दे सकती हैं इस Mondo Track पर। नेक्स्ट खिलाड़ी हैं हमारी किरण पहल, इनका भी काफ़ी अच्छा रोल देखने को मिलेगा इस ट्रैक के ऊपर। उम्मीद की जा रही है 400 मीटर 200 मीटर में काफ़ी अच्छा ये परफॉर्म कर सकती हैं। नेक्स्ट खिलाड़ी हैं हमारे गोल्डन बॉय नीरज चोपड़ा। नीरज चोपड़ा जी से बहुत उम्मीदें हैं और इस Mondo Track का भरपूर फायदा उठाएंगे। नीरज चोपड़ा जी ने तो सवाल भी उठाया है कि भारत में Mondo Track होने चाहिए। दोस्तों, आप सभी को क्या लगता है Mondo Track के लिए कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं और पेरिस ओलंपिक्स की अपडेट्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। जय हिंद, जय भारत।